नमस्ते जी, वैदिक राष्ट्र में आपका स्वागत है। कोई व्यक्ति अगर किसी लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए तीव्र इच्छा रखे, अपना पूरी एकाग्रता उस लक्ष्य को प्राप्त करने में लगा दे, तो यकीन मानिए रास्ते अपने आप खुल जाते हैं। एक बहुत पुरानी कहानी है इस विषय पर, आज हम आपको वो सुनाएंगे। बात उन दिनों की है जब एक बड़े से प्रदेश में एक गरीब बालक रहा करता था। झोपड़ी थी नगर के किनारे, आसपास कुछ जंगली क्षेत्र थे, घास फूस की बनी झोपड़ी के अंदर सामान्य सा चूल्हा और अपने माँ बाप के साथ, भाई बहनों के साथ, दो भाई बहन थे और एक गरीब बच्चा रहा करता था। अब रोज स्कूल जाता और आता, खेतों में हाथ बटाता अपने पिता का। दिक्कत ये थी कि जब वो स्कूल से आता और पढ़ने के लिए रात को बैठता तो उसको समय रात को ही पढ़ने को मिल पाता। अब रात को जब पढ़ने के लिए बैठता तो उसके पास बिजली का कोई बड़ा संसाधन तो था नहीं। उसके बाकी मित्रों के पास अच्छे अच्छे संसाधन थे, थोड़ा नर्वस भी होता। उसको एक बात पता थी, उसकी पढ़ने की तीव्र इच्छा थी और उसकी इच्छा अपने आप रास्ते खोल देंगी, उसको इस बात का भरोसा था। घंटों बाहर बैठा करता, घूमा करता, अपने आप से बात किया करता। उसकी एक अपनी दुनिया थी, अपने आप में मस्त। उसकी बस एक ही तीव्र इच्छा थी कि वो खूब पढ़े, चीज़ों को जाने। लगातार अपनी परिस्थितियों से लड़ते हुए उसके सामने एक गंभीर चुनौती थी कि वो रात को बिजली की व्यवस्था कैसे करे। कांच की कुछ बर्नियां रखी हुई थी घर पर, जो उसके पिताजी को किसी बड़े सेठ ने दी थी। अब रात को जब भी वो घूमने जाता अकेला तो एक बात नोटिस करता कि कुछ चमकीली चीज़ें रात को चमकती है आसपास, पौधों के ऊपर, बाहर। एक दिन उसने माँ से पूछा सुबह कि माँ, ये रात में जो चमकती है आसपास चीज़ें, वो क्या होती हैं? बेटा, वो जुगनू होते हैं। अच्छा, तो क्या ये इसी तरह चमकते हैं? बोले हाँ, इसी तरह चमकते हैं। जुगनू की चमक मानो उसकी आंखों में उतर आई थी। उसको अपनी बिजली की समस्या, पढ़ने के लिए जो संसाधन मिल नहीं मिल रहे थे, उसकी समस्या का समाधान मिल गया था। बस अगले ही दिन वह चला रात में और उसने किसी तरह से एक बड़ा सा जाल बिछाकर और छोटे छोटे बारीक वाले जहाँ से ना निकल पाए वैसी उसको करके और जुगनू पकड़ लिए। उनको एक कांच की बरनी में बंद कर लिया और जुगनू चमकते, उसके यहाँ रोशनी होती और वह आराम से पढ़ पाता। तो बात का सार ये है कि व्यक्ति के अंदर किसी चीज़ की अच्छे से चाहत हो। वास्तव में इस कहानी का रहस्य ही यही है कि अगर आपके अंदर चाहत हो, इच्छा हो, अपने लक्ष्य के प्रति विश्वास हो, मार्ग कितना ही कठिन हो, लेकिन अगर आपको पता है कि आपको किसी लक्ष्य पर पहुंचना है, आप उस लक्ष्य के प्रति पूरी तरह समर्पित अगर हैं, तो जैसे उस बालक को जुगनू, चमकने वाले छोटे जुगनुओं ने रास्ता दिखा दिया, उसको रास्ता मिल गया, उन जुगनुओं को इकट्ठा करके उसने अपने लिए रोशनी कर ली। आपको भी रास्ता मिल जाएगा। आपके लिए भी कोई ना कोई जुगनू जरूर होगा जो आपको रास्ता दिखाएगा। पर सबसे पहले आपको खुद पर भरोसा करना होगा, अपने लक्ष्य पर भरोसा करना होगा। कहते हैं ना, जहाँ चाह होती है वहाँ राह होती है। इसी तरह की प्रेरक कहानियों के लिए, महापुरुषों के प्रेरक प्रसंगों के लिए, वैदिक विचारों के लिए, वैदिक मंत्रों की व्याख्या के लिए वैदिक राष्ट्र को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।